क्या महिला पहलवान जिस तरह से अपनी आवाज बुलंद कर रहे हैं, क्या उसकी वजह से Modi सरकार को उनके सामने झुकना पड़ा है? खबर बहुत बड़ी है। सांसद Brijbhushan Sharan Singh, जिस पर यौन उत्पीड़न के आरोप हैं, उन्हें 5 जून को अपनी रैली को स्थगित करना पड़ा है। मैं आपको बतला दूं दोस्तों, इस रैली से पहले Brijbhushan ये दावा कर रहे थे कि इस रैली में करीब 11 लाख लोग जुटेंगे, संत समाज जुटेगा, यानी कि एक किस्म का शक्ति प्रदर्शन। मगर जिस तरह से हमारी पहलवान बेटियां संघर्ष कर रही हैं, जिस तरह से वो अपना दबाव बना रही हैं और जिस तरह से Brijbhushan Sharan Singh की हरकतों की पूरी जो काली करतूत है वो सामने उभर कर आ रही है, उसके बाद Brijbhushan Sharan Singh को 5 जून को होने वाली अपनी रैली को रद्द करना पड़ा है।
ना कोई ताकत, ना कोई अदावत, और चाहे पूरा सिस्टम ही क्यों ना चाहे, तेरे बोल पर अंकुश नहीं डाल सकते। बोल के लब आज़ाद हैं तेरे।
आज मैं आपके सामने वो खौफनाक दास्तान पेश करने वाला हूं कि किस तरह के आरोप लगाए गए थे। मगर अगर मैं आपको एक छोटा सा ट्रेलर दूं जो कि इंडियन एक्सप्रेस में आया है, उसके मुताबिक एक महिला खिलाड़ी ने यह भी शिकायत की है कि Brijbhushan Sharan Singh ने कहा कि अगर तुम मेरी यौन संबंधी जरूरतों को पूरा करोगी, सेक्सुअल फेवर्स दोगी, तो मैं तुम्हें सप्लीमेंट्स भी दूंगा जो खेल में काम आते हैं। कम से कम 10 बड़ी शिकायतें की हैं 2 एफआईआर्स में, और इस एफआईआर में क्या-क्या है वो मैं आपको बतलाने वाला हूं दोस्तों। और मैं आपको यह भी बतलाऊंगा कि रैली स्थगित करने के बाद आखिर कहा क्या है Brijbhushan Sharan Singh ने। सबसे पहले आपके स्क्रीन पर 5 जून को यह रैली होने वाली थी, अब वो रैली स्थगित हो गई है। भारत समाचार की खबर देखिए, सांसद Brijbhushan Sharan Singh की रैली हुई स्थगित। Ayodhya में होने वाली जन महाचेतना रैली स्थगित हुई। 5 जून को होने वाली जन चेतना रैली स्थगित हो गई। संत सम्मेलन ने किया स्थगित, कोर्ट का सम्मान करते हुए रैली को स्थगित किया, ऐसा Brijbhushan कह रहे हैं। तो Brijbhushan साहब से मेरा एक सवाल, अगर कोर्ट का इतना ही सम्मान था तो मैं आपसे सवाल पूछना चाहता हूं कि जब Vinesh Phogat अपनी बात रखती थीं तो आप उन्हें कैकई और मंथरा क्यों कहते थे? जब हमारे खिलाड़ी अपनी बात रखते थे तो आप ये क्यों कहते थे कि पंद्रह-पंद्रह रुपए में उन मेडल्स को खरीदा जा सकता है? आज धीरे-धीरे संत समाज इस व्यक्ति से हाथ खींच रहा और मैं आपको बतलाता हूं क्यों। क्योंकि Modi सरकार को लग रहा था कि Brijbhushan Sharan Singh का दबदबा कम से कम 5 से 6 जिलों में है, इसका असर करीब 2 से 3 लोकसभा सीटों पर पड़ सकता है। मगर धीरे-धीरे जो मुद्दे सामने आ रहे हैं, धीरे-धीरे जो तस्वीरें सामने उभर कर आ रही हैं, जिसमें Delhi Police ने इन तस्वीरों में आप देख सकते हैं किस तरह से जुल्म किया था इस देश की आन बान शान हमारी पहलवान बेटियों पर।
इस देश का आम जनमानस जो है वो नाराज है और इसी के डर से अब Brijbhushan Sharan Singh पर दबाव बनाया जा रहा है। इसका सबक क्या है दोस्तों, कि अगर आपकी लड़ाई जायज है, अगर आपके मुद्दों में दम है, अगर आप सही हैं, तो मुद्दे पर बने रहिए। रास्ता लंबा है मगर लक्ष्य हासिल होता है। हालांकि एक बात मैं स्पष्ट कर दूं, मुझे अभी भी Modi सरकार के तेवरों पर, उनकी मंशा पर विश्वास नहीं है और मैं आपको बतलाता हूं क्यों। याद कीजिए, पहले एएनआई में एक खबर आती है, एक समाचार एजेंसी में खबर आती है जिसमें Delhi Police के एक टॉप अधिकारी ने यह कहा होता है कि Brijbhushan Sharan Singh के खिलाफ कोई जो है, जो जांच अब तक हुई है, कोई सबूत नहीं मिले हैं। उसके बाद Delhi Police एक औपचारिक बयान जारी करती है और यह कहती है कि यह जो खबर आई थी वो सरासर गलत है क्योंकि मामले की जांच हो रही है। फिर इस मामले में एक तीसरा ट्विस्ट आता है, Delhi Police अपने उस बयान को ही हटा देती है जिसमें उसने एएनआई की खबर को झूठा बताया था। आज मैं आपको बतलाने वाला हूं दोस्तों, उस एफआईआर में क्या-क्या है जो निहायत ही शॉकिंग है, एक-एक करके आपके स्क्रीन्स पर आ रहा है। सबसे पहले Brijbhushan Sharan Singh के खिलाफ दर्ज एफआईआर के मुताबिक गलत तरीके से छूना, बहाने से छाती के ऊपर हाथ रखने की कोशिश या हाथ रखना, छाती से पीठ तक हाथ को लेकर जाना, पीछा करना शामिल है। छाती को छूना और जो लड़कियां मना करती थीं उनके पीछे जाना, ये तमाम बातें एफआईआर में दर्ज हैं। और मैं आपको बताता हूं कि किन-किन धाराओं में एफआईआर की गई है और वो छह बड़ी शिकायतें क्या हैं। जी हां, आप जानना चाहेंगे कि हमारी महिला पहलवानों ने वो छह बड़ी शिकायतें क्या की हैं, एक एक करके। सबसे पहले मैं आपको यह बतलाना चाहूंगा कि किन धाराओं में केस दर्ज है। Brijbhushan Sharan Singh के खिलाफ दर्ज दोनों एफआईआर्स में आईपीसी की धारा तीन सौ चौवन, महिला की लज्जा भंग करने के इरादे से उस पर हमला या आपराधिक बल प्रयोग, तीन सौ चौवन ए यौन उत्पीड़न, तीन सौ चौवन डी पीछा करना। याद है मैंने कहा था कि एक महिला खिलाड़ी जिसने मना किया उसका पीछा तक किया, इसमें जो आरोप दर्ज है वो तीन सौ चौवन डी के तहत है। आगे चौंतीस सामान्य इरादे के अंतर्गत दर्ज हैं, तीन सौ तिरपन ए में एक से तीन साल की सजा है। तो पहली एफआईआर में किन धाराओं के तहत मामला दर्ज है वो मैं आपको बतला चुका हूं, मगर जो दूसरी एफआईआर है वो अपने आप में बहुत शॉकिंग है क्योंकि यहां पर पॉक्सो के अंतर्गत मामले दर्ज हैं। दूसरी एफआईआर क्या कहती है आपके स्क्रीन्स पर। दूसरी एफआईआर एक नाबालिग के पिता की शिकायत पर आधारित है और पॉक्सो अधिनियम की धारा दस को भी लागू करती है, जिसमें पांच से सात साल की कैद हो सकती है। यौन उत्पीड़न की शिकायतों में जिन घटनाओं की बात है वो दो हज़ार बारह से दो हज़ार बाईस के बीच हुई। यौन उत्पीड़न न सिर्फ भारत बल्कि विदेशी जमीन पर भी हुआ। अपने आप में कितनी शॉकिंग बात है ना दोस्तों। यानी कि पहले हमारी महिला पहलवानों की छाती को छूना, उनके पेट को छूना और जो मना कर रही थी उनके पीछे पड़ जाना, यह अपने आप में निहायत ही शॉकिंग है। अब मैं आपके सामने पेश करने वाला हूं एक नहीं, दो नहीं, बल्कि वो छह शिकायतें जो Brijbhushan शरण सिंह के लिए मुश्किल का सबब बनने वाली हैं। आपकी स्क्रीन पर पहली शिकायत, पहली शिकायत में क्या कहा गया है, ध्यान से सुनिए। होटल के रेस्टोरेंट में रात के खाने के दौरान मुझे अपनी मेज पर बुलाया, मुझे छुआ, छाती से पेट तक छुआ। रेसलिंग फेडरेशन के ऑफिस में बिना मेरी इजाजत के मेरे घुटनों, मेरे कंधों और हथेली को भी छुआ, अपने पैर से मेरे पैर को भी टच किया, मेरी सांसों के पैटर्न को समझने के बहाने से छाती से पेट तक को टच किया, पेट तक को छुआ। यह है पहली शिकायत। अब मैं आपको बताता हूं दूसरी बड़ी शिकायत क्या है। दूसरी शिकायत, जब मैं चटाई पर लेटी हुई थी, आरोपी Brijbhushan शरण सिंह मेरे पास आया, मेरे कोच उस वक्त नहीं थे, मेरी अनुमति के बिना मेरी टी शर्ट खींची, अपना हाथ मेरे ऊपर रख दिया, छाती पर छाती पर और मेरी सांस की जांच करने के बहाने इसे मेरे पेट के नीचे सरका दिया। फेडरेशन के ऑफिस में मैं अपने भाई के साथ थी, मुझे बुलाया और भाई को रुकने को कहा गया, फिर कमरे में अपनी तरफ खींचा जबरदस्ती। अब तीसरी शिकायत पर गौर कीजिए दोस्तों। माता पिता से बात करने के लिए कहा, मुझे गले लगाया, मुझे रिश्वत देने की बात की। आपको याद होगा दोस्तों, इंडिया टीवी को दिए गए इंटरव्यू में इस व्यक्ति ने इस बात को कबूल किया था कि एक महिला खिलाड़ी को उन्होंने अपने रूम में बुलाया, यह कहा कि तुम्हारे पिता का फोन है। फोन पर बात होने के बाद उस महिला खिलाड़ी को Brijbhushan शरण सिंह ने कथित तौर पर गले लगा लिया और जब उस महिला खिलाड़ी ने मना किया तब बकौल Brijbhushan शरण सिंह उसने यानी Brijbhushan शरण सिंह ने महिला खिलाड़ी को कहा कि मैं तो तुम्हें पिता की तरह गले लगा रहा हूं। यह है वो शॉकिंग शिकायत। अब इसके बाद दोस्तों चौथी शिकायत, सांस की जांच करने के बहाने नाभि पर हाथ रख दिया। पांचवी शिकायत, मैं लाइन में सबसे पीछे थी तभी गलत तरीके से छुआ, मैं जब दूर जाने की कोशिश कर रही थी तो कंधे को पकड़ लिया। अब आपके सामने छठी शिकायत, तस्वीर के बहाने कंधे पर हाथ रखा और मैंने इस बात का विरोध किया।
अब कुछ देर के लिए कल्पना कीजिए दोस्तों, जिन महिला खिलाड़ियों ने शिकायत की है और बहुत डिटेल में शिकायत की है, इसमें अगर आपके परिवार की बेटी होती, आपकी बहन होती, तब आपको कैसा लगता बताइए? क्योंकि इस वक्त ऐसे कई लोग हैं जो Brijbhushan शरण सिंह के पक्ष में खड़े हुए हैं। मैं आपसे कुछ और कहना चाहता हूं। हरियाणा में आप और हम सब जानते हैं कि पुरुष और महिलाओं के बीच की रेशियो कैसी है। हरियाणा में जैसे कि आप जानते हैं कि लड़कियों का पैदा होना ही अपने आप में कई दिक्कतें पैदा करता है। ऐसे में कई लड़कियां जो हैं वो पैतृक सोच को चुनौती देती हैं जब वो खेलों में उतर जाती हैं, चाहे कुश्ती हो या अन्य किस्म के मुकाबले हो। अब सोचिए, अगर, अगर कुश्ती के अंदर भी या खेलों के अंदर भी इस तरह का माहौल होगा तो सोचिए क्या इन महिलाओं को उनके मां-बाप खेलकूद में जाने देंगे? इसीलिए जरूरी है कि इस मामले की हकीकत तक पहुंचा जाए। दूध का दूध और पानी का पानी हो, इंसाफ हो, क्योंकि इंसाफ होगा तभी खेल का जो क्षेत्र है वो महिलाओं के लिए सुरक्षित हो पाएगा। बहरहाल, कार्यक्रम की शुरुआत में मैंने आपको बताया कि शक्ति प्रदर्शन के लिए Brijbhushan शरण सिंह ने रैली का आयोजन किया था Ayodhya में, वो उन्हें रद्द करनी पड़ी है। और रद्द करके उन्होंने क्या-क्या बातें कही हैं दोस्तों, वो मैं आपको पढ़ के सुनाना चाहता हूं। सांसद Brijbhushan शरण सिंह का बयान क्या है दोस्तों आपकी स्क्रीन पर। वर्तमान स्थिति में कुछ राजनीतिक दल विभिन्न स्थानों पर रैलियां कर प्रांतवाद, क्षेत्रवाद और जातीय संघर्ष को बढ़ावा देकर सामाजिक समरसता को भंग करने का प्रयास कर रहे हैं। मकसद यह है कि 5 जून को Ayodhya में एक संत सम्मेलन आयोजित करने का निर्णय लिया गया ताकि पूरे समाज में फैल रही बुराई पर विचार किया जा सके। लेकिन अब जबकि पुलिस आरोपों की जांच कर रही है और सुप्रीम कोर्ट के गंभीर निर्देशों का सम्मान करते हुए जन चेतना महारैली 5 जून Ayodhya चलो कार्यक्रम कुछ दिनों के लिए स्थगित कर दी गई है। यानी कि पहलवान बेटियां जिस तरह से दबाव बना रही थीं उसका हमें परिणाम दिखाई दे रहा है। आज मैं कुछ और कहना चाहता हूं। क्या ऐसे में विश्वास किया जा सकता है? उम्मीद की एक हल्की सी किरण है, मगर दिक्कत की बात यह है दोस्तों, इस मुद्दे पर प्रधानमंत्री Narendra Modi पूरी तरह से खामोश हैं, एक शब्द नहीं कह रहे हैं। अब जब प्रधानमंत्री पूरी तरह से खामोश हैं, नंबर एक, नंबर दो, Delhi Police जो है वो विरोधाभासी संकेत दे रही है। ऐसे में Modi सरकार की मंशा पर विश्वास करना थोड़ा मुश्किल हो जाता है। इसलिए मैं बार-बार कह रहा हूं कि हमारी पहलवान बेटियों के संघर्ष का रास्ता लंबा है। अब देखना यह है कि क्या उनकी बात पर विश्वास किया जाता है।
आज ये सबक न सिर्फ इस समाज के लिए है, क्योंकि जैसे मैंने आपको बताया, अगर खेल का माहौल हमारी बच्चियों के लिए, हमारी बेटियों के लिए सुरक्षित नहीं होगा तो कोई भी माँ-बाप अपने बच्चों को खेल में नहीं भेजेगा, नंबर एक। नंबर दो, हमारे जो तमाम खिलाड़ी पिछले कुछ अरसे से कई बार जब नफरती बयान देते हैं ना सत्ताधारी BJP के पक्ष में, तो उन्हें याद करना चाहिए कि जब एक पॉलिटिकल पार्टी नफरत के आधार पर, जोर आजमाइश के आधार पर सत्ता पर बनी रहती है, जब लोगों की आवाज को कुचला जाता है, तब आपकी आवाज नहीं सुनी जाएगी जब आप खुद मुश्किल में हो। एक छोटी सी मिसाल देना चाहता हूं, Bajrang Punia जो इस वक्त हमारी पहलवान बेटियों के साथ हैं, इससे पहले कई बार Bajrang Punia जो हैं वो नफरती बयान दिया है उन्होंने, कम से कम एक दो बार मैंने सुना है। आज Bajrang Punia को समझना पड़ेगा कि जिस पॉलिटिकल पार्टी के पक्ष में आप वो नफरती बयान दे रहे थे, आज वही पॉलिटिकल पार्टी आपकी आवाज को दबाने की कोशिश कर रही थी, क्योंकि उस पॉलिटिकल पार्टी के ग्रामर में, उस पॉलिटिकल पार्टी की डिक्शनरी में सवाल नाम की कोई चीज नहीं है, विरोधी स्वर की कोई जगह नहीं है। इसलिए बहुत जरूरी हो जाता है कि हम अपने राजनीतिक दलों को जवाबदेह बनाएं। मैं उम्मीद करता हूं कि हमारे बच्चियों को इंसाफ मिलेगा, हमारी बेटियों को इंसाफ मिलेगा, क्योंकि अगर इंसाफ नहीं मिला ना तो ये समाज खुद को मुंह दिखाने लायक नहीं रहेगा। Abhisar Sharma को दीजिए इजाजत। नमस्कार।